बहन बेटियां सुरक्षित नहीं है। दलितों पे अत्याचार नंबर एक पे है तो कहीं राजस्थान में है, और बेरोजगारी नंबर एक पे है तो वह राजस्थान प्रदेश है। राजस्थान में जंगल राज है, कानून व्यवस्था ठप हो चुकी है। 28 तारीख को 24 घंटे के अंदर 21 घटनाएं घटी है। 24 घंटे के अंदर 28 जुलाई को 21 घटनाएं घटी है, जिसमें बूंदी के लाखेरी गांव में महिला के घर में घुस करके उसकी हत्या, पाली के भीमगढ़ में युवक की हत्या, करौली में 7 दिन पुरानी लाश मिली। एक मैं 24 घंटे की बात बता रहा हूं, 28 तारीख से 29 तारीख के बीच में। जयपुर में सरेआम, जो राजधानी है, जहां अशोक गहलोत जी का निवास है, जयपुर के सदर इलाके में एक आदमी को चाकू से गला चीर दिया जाता है। वहीं चित्तौड़गढ़ में युवक की डालीचंद जटिया की लाश मिलती है, हत्या हुआ है। करौली में सरेआम 4 लुटेरों में लुटेरों ने घुस करके महिला की हत्या की। यह वही करौली है जहां एक लड़की का अभी कुछ दिन पहले अपहरण किया गया, हत-, रे-, गैंग रेप किया गया, गोली मारी गई, उसको तेजाब डाला गया, उसके बाद उसको कुएं में फेंक दिया गया। यह वही करौली की घटना है। बारह में रामलाल गुजर हत्या कर दी जाती है। भरतपुर में दिन दहाड़े फायर करके 2 लोगों को गोलियों से उड़ा दिया जाता है। ये 24 घंटे के अंदर बता रहा, अभी कुछ 2 दिन पहले की अट-, केवल 24 घंटे के अंदर 21 हत्या की वारदात हुई है, जिसे महिलाओं का रेप हुआ। जोधपुर में मथनिया में महिला को किडनैप किया जाता है और किडनैप करने के बाद उसका दुष्कर्म किया जाता है। और जयपुर के जालूपुरा में दो दिस-, दो लोगों ने महिला के साथ दुष्कर्म किया। पाली में हृदय विदारक घटना, 14 साल की लड़की का रेप किया जाता है, गैंग रेप होता है और पाली में उसका फिर उसके बाद वीडियो वायरल किया जाता है। जयपुर के प्रतापनगर में इलाके में युवती का रेप किया जाता है और तो और केकड़ी में शिक्षिका के साथ दुष्कर्म होता है। ये 24 घंटे की घटनाएं बता रहे हैं, आप समझिए कितना भयावह स्थिति राजस्थान में है। इसी प्रतापगढ़ में एक असली एक टीचर के साथ छेड़खानी होती है और 6 छात्राओं के साथ दुष्कर्म के प्रयास होता है। चुरू, चूरू में, चूरू में एक विवाहिता मैरिड, अ, जो महिला है उनका अपहरण किया जाता है और दुष्कर्म किया जाता है। अजमेर में भी इसी प्रकार की घटना घटती है। चौ बाड़मेर में, बाड़मेर में नागा, नाबालिग लड़की के साथ गैंग रेप किया जाता है। एक दिन के अंदर 21 घटनाएं रेप की, हत्या की, बलात्कार की और, अ, सीधे गोली मार देने की घटना ये राजस्थान में हो रही है और राजस्थान के चारों कोने में हो रही है। 17 से 18 प्रतिदिन बलात्कार की घटनाएं राजस्थान में है। एनसीआरबी के आंकड़े कहते हैं कि सबसे अधिक महिला उत्पीड़न और अपराधीकरण कहीं हो रहा है तो राजस्थान में हो रहा है।